हेलो एवरीवन, तो कैसे आप सब लोग। तो आज की क्लास से हम स्टार्ट करने वाले हैं मध्यकालीन भारत के इतिहास को पढ़ना। तो लास्ट 6 क्लासों में मैंने आपको अच्छे से प्राचीन भारत का इतिहास खत्म करा दिया है। अगर आपने पहले पढ़ रखा होगा तो आपको पता होगा कि कितने बढ़िया समझा रखा, बिल्कुल एग्जैक्ट पॉइंट बता रखे हैं जो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ने हैं और याद करने हैं। ठीक है, अब हम स्टार्ट करने वाले हैं मध्यकालीन भारत के इतिहास को पढ़ना। ठीक है, तो मध्यकालीन भारत के इतिहास की शुरुआत होती है आपकी भारत पर अरबों के आक्रमण से। अभी तक जो स्थानीय राजा थे वो शासन कर रहे थे, अब भारत पर बाहर से आक्रमण होने लगे। तो पहला जिसका आक्रमण होता है वो होता है अरब लोगों का। मध्यकालीन भारत की शुरुआत होती है अरबों के आक्रमण से। और पहला जो भारत पर अरबों का आक्रमण होता है वो किसके नेतृत्व में होता है? मोहम्मद बिन कासिम के। अब देखिए अरब कौन लोग थे, जैसे ईरान, इराक, यूएई, कतर, ये सब अरब कंट्रीज कहलाती हैं। तो यहीं से अरब लोग आए थे, उन्होंने भारत पर आक्रमण किया था। और उनका उद्देश्य क्या था, किसी भी कंट्री पे आक्रमण करने का क्या उद्देश्य हो सकता है? उनका उद्देश्य सिंपल था, उन्हें धन दौलत लूटनी थी। जो भी राज्य थे जिसमें जो भी समृद्धि थी, जैसे मंदिर थे उनमें सोने चांदी की मूर्तियां थी, आभूषण थे, उन्हें लूटना उनका उद्देश्य था। और साथ ही एक महत्वपूर्ण उद्देश्य था कि अपने धर्म को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाना है। वो इस्लाम धर्म को मानते थे, तो इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना भी उनका एक उद्देश्य था। ठीक है, तो अरबों का पहला सफल आक्रमण किसके नेतृत्व में हुआ? मोहम्मद बिन कासिम के। तो जिस तरीके से अरब लोग भारत पर आक्रमण कर रहे थे, उसी तरीके से तुर्क लोगों ने उसके बाद आक्रमण करना स्टार्ट करा भारत पे। तो प्रथम तुर्क आक्रमण का नेतृत्व कौन कर रहे थे? महमूद गजनी। तो गजनी एक साम्राज्य का नाम है, तो गजनी के जो राजा थे महमूद, वो कहलाए महमूद गजनी। इसी तरह महमूद गजनी ने प्रथम तुर्क आक्रमण का नेतृत्व किया। और उस समय पंजाब में कौन शासन कर रहे थे? शाही वंश के शासक जयपाल शासन कर रहे थे। ठीक है, अब आगे हम पढ़ेंगे यही महमूद गजनी ने 1001 ईस्वी में जो शाही वंश के राजा जयपाल थे इनके खिलाफ युद्ध छेड़ दिया और इन्हें भी पराजित कर दिया था। ठीक है, तो महमूद गजनी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? 17 बार किया। और काम वही था, आना है, लूट करनी है, जितना सामान लूट पाए लूट कर चला जाना है, बस यही करना था। महमूद गजनी ने प्रथम आक्रमण कब किया, ये याद रखिए, प्रथम आक्रमण कब किया तो अब याद रखते हैं 1000 ईस्वी, याद रखना आसान है। 1000 ईस्वी में उन्होंने प्रथम आक्रमण किया। द्वितीय आक्रमण इन्होंने जो करा वो 1001 ईस्वी में करा, और किसके खिलाफ? पंजाब के शाही राजा के खिलाफ करा, जयपाल के विरुद्ध, और उन्हें हरा दिया। महमूद गजनी का सबसे चर्चित आक्रमण, सबसे फेमस जो इन्होंने आक्रमण किया वो करा 1025 ईस्वी में। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 1025 ईस्वी में इन्होंने जो आक्रमण किया वो कहां पर किया? सोमनाथ मंदिर, सौराष्ट्र। सौराष्ट्र कहां पड़ता है? गुजरात में। तो गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर उन्होंने 1025 ईस्वी में आक्रमण किया। और उस समय वहां के शासक कौन थे? भीम प्रथम। भीम प्रथम याद है ना, लास्ट पढ़ा था हमने, गुजरात के चालुक्य वंश। तो गुजरात के चालुक्य वंश के राजा थे भीम प्रथम, उनके शासनकाल में इन्होंने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था। ठीक है, और सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक महमूद गजनी था। इससे पहले किसी भी शासक ने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं करी थी। तो प्रथम शासक जिसने सुल्तान की उपाधि धारण करी वो कौन था? महमूद गजनी, जो कि तुर्की सुल्तान था। ठीक है, तुर्की नरेश था ये कह सकते हैं हम। अल बरूनी महमूद गजनी के दौरान रहता था। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट समझ लीजिए, क्योंकि एयरफोर्स के एग्जाम में पूछा जा चुका है अल बरूनी किसके दरबार में रहता था या फिर किसके साथ भारत आया था। वो महमूद गजनी के साथ भारत आया था और उसी के दरबार में रहा करता था। एक लेखक था अल बरूनी और कवि भी था।
तो अगर आप डिफेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और आप ऑनलाइन कोचिंग लेने के लिए प्लान कर रहे हैं तो आपके लिए अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन यहाँ पे बेस्ट रहेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको मिनिमम फी में काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं, ठीक है। और अभी इन्होंने जो नया प्लान निकाला है जिसमें NDA के लिए स्पेशल बैच और air force XY, navy, coast guard, ये जो तीनों एक ही टाइप के एग्जाम है, इन तीनों के लिए एक स्पेशल बैच, तो जो दोनों एग्जामों के लिए बैच निकाला है वो काफ़ी यूजफुल रहेगा। अभी प्राइस डाउन चल रहा है तो अभी आप लेंगे तो आपको स्पेशल बेनिफिट्स मिलेंगे, ठीक है। जल्दी प्राइस बढ़ जाएंगे तो अभी लेने में आपके फ़ायदा रहेगा, ठीक है। इसी में अनअकैडमी ने संकल्प 2.0 बैच निकाला है NDA को टारगेट करने के लिए और एयरफोर्स XY को टारगेट करने के लिए स्पेशल तेजस बैच निकाला है। यहाँ पे एक्स्ट्रा बेनिफिट जो आपको मिल जाएंगे प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पे, तो 6 मंथ पे 2 मंथ का प्लस सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा और 24 मंथ पे 4 मंथ का। ऐसी NDA में आपको 12 मंथ सब्सक्रिप्शन के साथ 12 मंथ का SSB की जो कोचिंग है वो आपको मुफ्त में मिल जाएगी। आप फीस स्ट्रक्चर देख सकते हैं, ये फीस स्ट्रक्चर है एयरफोर्स, नेवी और कोस्ट गार्ड के एग्जाम के लिए जो तेजस बैच है उसमें आप क्या है कि अगर आप 12 मंथ सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 5,500 का पड़ेगा, जिसमें आपको पर मंथ फीस सिर्फ 458 रुपये पड़ेगी, 458 रुपीज़, ठीक है। और यहाँ पर भी आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा आप अगर ज्ञानी 10 कूपन कोड मेरा यूज़ करते हैं तो। ऐसी NDA का सब्सक्रिप्शन में आपको जो 12 मंथ का कोर्स है वो 8,800 का पड़ेगा, क्योंकि इसमें आपको SSB की तैयारी भी कराई जाएगी और यहाँ पे आपको पर मंथ फीस 733 रुपये सिर्फ पड़ेगी, ठीक है। कूपन कोड जरूर यूज़ करें मेरा ज्ञानी 10, इससे आपको 10% एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा। मोहम्मद गोरी ने 1178 ईस्वी में, ठीक है, ये आपको समय याद करने की जरूरत नहीं, 1178 ईस्वी, ये याद रखिए गुजरात पर आक्रमण कब किया था, किसके शासनकाल के टाइम किया था, लास्ट क्लास में बता चुका हूं। भीम द्वितीय ने गोरी को बुरी तरह परास्त किया था, मोहम्मद गोरी ने इस पर आक्रमण किया था। अभी तक हम क्या पढ़े थे, महमूद गजनी के बारे में। अब महमूद गजनी का जो गुलाम था वो कौन था, मोहम्मद गोरी था। और मोहम्मद गोरी ने अब उसी के नक्शे कदम पर चलना स्टार्ट करा और इसने भारत पर आक्रमण करने की सोची, लेकिन इसमें इतना दिमाग नहीं था, आप समझ सकते हैं, ये उसकी तरह शातिर नहीं था। इसने जब आक्रमण किया तब उस समय गुजरात में कौन शासन कर रहे थे, भीम द्वितीय, और इन्होंने इसे बुरी तरह पराजित करके भगा दिया। तो गुजरात पर आक्रमण किसने किया था, मोहम्मद गोरी ने किया था, और उस समय भीम द्वितीय वहां के शासक थे और उन्होंने इसे पराजित कर दिया। अब मोहम्मद गोरी कौन था ये भी याद रखिएगा, पूछ लिया जाता है, महमूद गजनी का गुलाम था ये, याद रखिएगा, महमूद गजनी का गुलाम था मोहम्मद गोरी। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट युद्ध है जो मोहम्मद गोरी ने लड़े, काफी इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। जैसे तराइन का प्रथम युद्ध, ठीक है, तराइन का प्रथम युद्ध महमूद गजनी ने कब लड़ा, 1191 ईस्वी में, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं, नेक्स्ट प्रीवियस क्लास में पढ़ चुके हैं इसे। गौरी व पृथ्वीराज चौहान के मध्य हुआ था युद्ध और इसमें पृथ्वीराज चौहान जी जीत गए थे। जैसे इसमें देखा अकेले लड़ रहा था भीम द्वितीय के खिलाफ और भीम द्वितीय ने इसे पराजित कर दिया था। ऐसे ही फिर तराइन का द्वितीय युद्ध होता है। अब जैसे तराइन के प्रथम युद्ध में गौरी हारा तो उसने क्या करा, जो पृथ्वीराज चौहान के दुश्मन थे, उनसे चिढ़ते थे, उन लोगों को अपने साथ लिया, उनके समर्थन के द्वारा इसने पृथ्वीराज चौहान के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया। अब देखिए उनके दुश्मन कौन थे उस समय, जयचंद।
जयचंद क्यों दुश्मन थे? इनकी पुत्री का नाम था संयोगिता, उसके साथ भगा के विवाह कर लिया था पृथ्वीराज चौहान से, इसलिए काफी ज्यादा गुस्सा थे जयचंद उनसे। तो जयचंद ने गौरी का साथ दिया और पृथ्वीराज चौहान के साथ युद्ध के खिलाफ युद्ध लड़ा, और उसके कारण क्या हुआ, जयचंद और गौरी की सेना एक बड़ी सेना में तब्दील हो गई और पृथ्वीराज चौहान की हार हुई और पृथ्वीराज चौहान को गौरी ने इसी युद्ध में मार डाला। ठीक है, इस तरीके से तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज चौहान जी हार गए, गौरी जीत गया। अब चंदावर का युद्ध होता है। अब क्या हुआ, जब पृथ्वीराज चौहान के एक राज्य पर कब्जा कर लिया मोहम्मद गौरी ने, तो उसके बाद एक बड़ी सेना हो चुकी है और वह शक्तिशाली हो चुका है। अब उसने उसी सेना का इस्तेमाल किसके खिलाफ कर दिया, जयचंद के खिलाफ कर दिया, जो कि राठौर राजवंश के या गढ़वाल राजवंश के अंतिम राजा थे जयचंद। इनके खिलाफ आक्रमण कर दिया 1194 में, सिर्फ 2 साल बाद। ठीक है, और जयचंद को भी मार दिया। तो देख रहे हैं गौरी ने मतलब उल्टी चाल चल दी, पहले पृथ्वीराज चौहान को उन्हीं की सहायता लेकर मार दिया और बाद में पृथ्वीराज चौहान से जो भी उन्हें प्राप्त हुआ, जो भी सेना प्राप्त हुई, उसी का इस्तेमाल करके उन्होंने जयचंद को भी हरा दिया। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे मोहम्मद गजनी, फिर उसके बाद मोहम्मद गौरी, ये दोनों कौन थे, तुर्की शासक थे। तो मोहम्मद गौरी के शासनकाल के बाद स्टार्ट होता है अपना सल्तनत काल। सल्तनत काल में आपके 5 वंश आते हैं, गुलाम वंश, Khilji vansh, तुगलक वंश, सैयद वंश एंड then Lodi वंश। अब लोधी वंश के बाद आपको पता ही है कि लोधी वंश समाप्त होने के बाद मुगल साम्राज्य की नींव रखी गई और मुगल साम्राज्य स्टार्ट होता है हमारा। तो सल्तनत काल के हम 2 वंशों को आज पढ़ेंगे और 3 वंशों को कल पढ़ के हम पूरा ओवर कर देंगे। ठीक है, तो गुलाम वंश में देखिए, गुलाम वंश की स्थापना कब हुई थी, 1206 ईस्वी में गुलाम वंश की स्थापना हुई थी। और किसने स्थापना करी थी, कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। अब कुतुबुद्दीन ऐबक कौन था, जैसे मोहम्मद महमूद गजनी के जो गुलाम थे मोहम्मद गौरी, इन्होंने शासन करा भारत पे। अब मोहम्मद गौरी के गुलाम थे कुतुबुद्दीन ऐबक, इन्होंने एक नए वंश की स्थापना करी जिसका नाम रखा गुलाम वंश। ये गौरी के गुलाम थे, ठीक है, याद रखिएगा। अब कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी राजधानी क्या बनाई, ये ऐसा क्वेश्चन आता है गुलाम वंश की राजधानी क्या थी, तो गुलाम वंश की राजधानी आपकी लाहौर थी। कुतुब मीनार की नींव, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कुतुब मीनार की नींव कुतुबुद्दीन ऐबक ने डाली थी। अब देखिए इसके नाम से आप अंदाजा लगा सकते हैं, कुतुबुद्दीन और कुतुब मीनार, तो कुतुब कुतुब दोनों में सेम है, अपने नाम से इसने कुतुब मीनार का नाम रखा। अजमेर का 2.5 दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण ऐबक ने कराया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि 2.5 दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण किसने कराया, ऐबक ने कराया। और कहां पर थी मस्जिद, अजमेर राजस्थान में मस्जिद थी। अब जिस जगह पे मस्जिद है उसी जगह पहले विद्यालय हुआ करता था, जो किसने बनाया था, विग्रह राज चार ने बनवाया था। तो ढांचा तो वही रहा, बस उसे विद्यालय चेंज करके मस्जिद में चेंज कर दिया और उसका नाम 2.5 दिन का झोपड़ा रख दिया। किसने रख दिया, ऐबक ने। वो विद्यालय किसने बनाया था, विग्रह राज चार ने बनाया था, जो कि चौहान वंश के इंपॉर्टेंट राजा थे। ठीक है, उसके बाद काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, प्राचीन नालंदा एवं विक्रमशिला विश्वविद्यालय को ध्वस्त करने वाला ऐबक का सहायक सेना नायक बख्तियार खिलजी था। तो देखिए नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय प्राचीन भारत में काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे शिक्षा ग्रहण करने के लिए, तो इनको जब नष्ट जिसने करा, ये भी काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो गुलाम वंश के शासनकाल में, कुतुबुद्दीन ऐबक के शासनकाल में इसे ध्वस्त करा गया और किसको जिम्मेदारी दी गई ध्वस्त करने की, कुतुबुद्दीन ऐबक के सेना नायक बख्तियार खिलजी की। तो बख्तियार खिलजी का नाम याद रखिएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक के समय से रिलेटेड है, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट नाम है क्योंकि उन्होंने प्राचीन नालंदा एवं विक्रमशिला विद्यालय को ध्वस्त किया था, नष्ट किया था।
अब इसके बाद देखिए ऐबक की मृत्यु होती है 1210 ईस्वी में। समय याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन कैसे मृत्यु हुई ये याद रखना इंपॉर्टेंट है। इनकी मृत्यु चौगान खेलते समय हुई, घोड़े से गिरकर। अब चौगान क्या होता है, जैसे आपने जैसे घोड़े पर बैठ के पोलो खेलते हैं उसी तरीके का खेल है ये। तो घोड़े से गिरकर इनकी मृत्यु हो गई और इसे कहाँ पर दफनाया गया? लाहौर में इसे दफनाया गया, ठीक है। इनकी राजधानी थी लाहौर, तो लाहौर में ही इन्हें दफना दिया गया कुतुबुद्दीन ऐबक को। इसके बाद ऐबक का उत्तराधिकारी कौन था? आराम शाह इसका उत्तराधिकारी था, जो कि इनका पुत्र था। लेकिन आराम शाह बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि उन्होंने कुछ ही दिन शासन करा और इसके बाद इसकी हत्या किसने कर दी? इल्तुतमिश ने कर दी। अब इल्तुतमिश भी कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक का एक गुलाम था और इनका दामाद भी था, ये याद रखने की जरूरत नहीं है। इल्तुतमिश को क्या माना जाता है? इनका असली उत्तराधिकारी माना जाता है, क्योंकि आराम शाह ने कुछ ही दिन शासन करा और उसकी हत्या कर दी इल्तुतमिश ने। तो इल्तुतमिश को ही सल्तनत काल का असली, जिसने असलियत में नींव रखी सल्तनत काल की, उसे इल्तुतमिश को माना जाता है, क्योंकि उन्होंने काफी बड़े बड़े काम कराए, वो देखते हैं हम। और ये कब बैठा गद्दी पर? 1211 ईस्वी में दिल्ली गद्दी पर बैठा। आप देख सकते हैं 1210 ईस्वी में इसकी मृत्यु हुई और 1211 ईस्वी में इल्तुतमिश दिल्ली गद्दी पर बैठ गया। आप सोच रहे होंगे कि लाहौर इनकी राजधानी थी, लाहौर की गद्दी पर इसे बैठना चाहिए था, लेकिन दिल्ली गद्दी पर कैसे बैठा? तो दिल्ली की गद्दी की शुरुआत, तो दिल्ली को वास्तविक राजधानी इल्तुतमिश ने बनाया, ठीक है। और सल्तनत काल यहीं से मेन इसीलिए चालू हुआ क्योंकि सल्तनत काल में जो वास्तविक राजधानी थी दिल्ली थी। तो दिल्ली को राजधानी बनाने वाला प्रथम शासक इल्तुतमिश था गुलाम वंश में, ठीक है। इल्तुतमिश ने क्या किया? लाहौर से राजधानी को स्थानांतरित करके दिल्ली लेकर आया, ठीक है। इसलिए इल्तुतमिश काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब आगे पढ़ते हैं इल्तुतमिश के बारे में। और इल्तुतमिश पूछे जाएंगे किसके उत्तराधिकारी थे, तो आप क्या बताएंगे? कुतुबुद्दीन ऐबक के उत्तराधिकारी थे ये, ठीक है। अब देखिए इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार का निर्माण पूरा कराया। जैसे कुतुब मीनार का निर्माण किसने स्टार्ट कराया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। अब आधा काम हो चुका था और आधा काम किसने कंप्लीट कराया? इल्तुतमिश ने कंप्लीट कराया। तो क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा जब आए कुतुब मीनार से रिलेटेड, किसने निर्माण शुरू कराया और किसने निर्माण पूरा कराया, दोनों अलग अलग नाम है और दोनों नामों को याद रखिएगा। सबसे पहले शुद्ध अरबी सिक्के जारी किए, चांदी का टंका एवं तांबा का जीतल सिक्के का नाम हुआ करता था, ठीक है। तो ये पूछा जाता है कि तांबे का सिक्के का क्या नाम था गुलाम वंश के समय, तो जीतल नाम था, और चांदी के सिक्के का नाम क्या था? टंका नाम था, ठीक है। शुद्ध अरबी सिक्के जारी करे थे किसने? इल्तुतमिश ने। इसके बाद इल्तुतमिश ने जो इंपॉर्टेंट काम किया था वो था इक्ता प्रणाली। तो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि इक्ता प्रणाली किसने चलवाई थी, किसके शासनकाल में चलाई गई, तो इल्तुतमिश के शासनकाल में इक्ता प्रणाली चलवाई गई। तो टैक्स वसूलने का एक तरीका था इक्ता प्रणाली, ठीक है। अब इसके बाद इन्होंने इंपॉर्टेंट करा 40 गुलाम सरदार। अब देखिए गुलाम जो होते हैं उनके जो सरदार हुआ करते थे, उन 40 सरदारों को लिया जो कि काफी ज्यादा शक्तिशाली थे, और उनका एक संगठन बनाया ताकि वो राजा का सहयोग कर सके राज्य को संभालने में। तो इन 40 गुलाम सरदारों के संगठन को क्या कहा जाता है, ये पूछा जाता है, तो उन्हें कहा जाता है चिहलगानी, तुर्कान या चिहलगानी कहा जाता है। लेकिन आप सिर्फ चिहलगानी याद रखिए कि चिहलगानी नाम से 40 गुलाम सरदारों का संगठन बनवाया था इसने, ठीक है। सर्वप्रथम दिल्ली के अमीरों का दमन किसने किया? इल्तुतमिश ने किया। अब देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट आया है कि चंगेज खान से बचने के लिए ख्वारिज्म के सम्राट जलालुद्दीन को इल्तुतमिश ने अपने यहाँ शरण नहीं दी थी। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैंने इसे जोड़ा इसलिए कि चंगेज खान का नाम आ रहा है यहाँ पे। अब चंगेज खान कौन थे इसके बारे में आपको थोड़ा बता देता हूँ। मंगोलिया, चीन देखिए है ना, चीन के ऊपर आपका आता है मंगोलिया।
और यहीं पर आता है मंगोलिया में गोबी का रेगिस्तान, गोबी का रेगिस्तान, ठीक है। कुछ भाग चीन में पड़ता है गोबी के रेगिस्तान का, कुछ भाग पड़ता है मंगोलिया में। चीन के ऊपर एक कंट्री है मंगोलिया, ठीक है। तो गोबी के रेगिस्तान के में रहने वाले लोग थे चंगेज खान। कौन लोग थे? मंगोल लोग। मंगोल के ही एक सरदार हैं चंगेज खान, जो कि सबसे ज़्यादा फेमस है। इनका मानना था कि इनको भगवान ने आदेश दिया है कि इन्हें सभी जो पूरा वर्ल्ड है इस पर कब्जा करने का आदेश दिया है, तो ये सभी जगह जा जाके वहाँ पर कब्जा करने का ट्राई करते रहते थे, ठीक है, ये इनका काम था। तो चंगेज खान को देख लिया आप कौन थे, मंगोलों के सरदार थे जो कि गोबी रेगिस्तान में रहा करते थे, ठीक है। बस इतना ही जानना है इनके बारे में। तो चंगेज खान ने सम्राट जलालुद्दीन पर, जो कि ख्वारिज्म के सम्राट थे, इन पर आक्रमण किया और वो बचने के लिए इल्तुतमिश के दरबार में आए थे कि हमें शरण दे दो। लेकिन इल्तुतमिश ने इन्हें शरण क्यों नहीं दी? क्योंकि उन्हें पता था अगर हमने इसको शरण दी तो चंगेज खान अपनी पूरी सेना के साथ हमारे ऊपर आक्रमण कर देगा और जो हमारा साम्राज्य है वो भी ध्वस्त हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये इंपॉर्टेंट याद रखने की जरूरत नहीं है, बस आपको ये पता होना चाहिए चंगेज खान कौन थे, ठीक है। मंगोलों के सरदार थे जो कि मंगोलिया में गोबी के रेगिस्तान में रहा करते थे मंगोल लोग, ठीक है, एक जनजाति है ये। उसके बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है रजिया बेगम। रजिया बेगम का पॉइंट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रजिया बेगम कौन थी? इल्तुतमिश की पुत्री थी। इल्तुतमिश ने अपने पुत्र को उत्तराधिकारी बनाया था, लेकिन उनके पुत्र योग्य राजा नहीं थे, इसलिए उनको हटा के रजिया बेगम सुल्तान बन गई। तो वास्तविक इल्तुतमिश के जो उत्तराधिकारी कहलाए वो कौन कहलाए? रजिया बेगम कहलाए। तो इनकी पुत्री थी और प्रथम मुस्लिम महिला शासक थी, या फिर कहें कि इतिहास में सबसे पहली महिला शासक कौन थी, महिला शासिका कौन थी? रजिया बेगम थी। ये कौन थी? इल्तुतमिश की पुत्री थी। अब इसके बाद आता है बलबन। अब देखिए इसके बाद भी आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट राजा, इंपॉर्टेंट नहीं है ऐसे, नसरुद्दीन मोहम्मद आते हैं, ठीक है। ये कौन थे? नसरुद्दीन मोहम्मद बलबन के दामाद थे, लेकिन कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। उनसे राज्य छीन लिया बलबन ने, और बलबन ने 1266 ईस्वी में, समय याद रखने की जरूरत नहीं है, बलबन ने ग्यासुद्दीन बलबन, तो बलबन का पूरा नाम क्या था? ग्यासुद्दीन बलबन के नाम से दिल्ली का गद्दी पर बैठे ये, और ये मंगोलों के आक्रमण से दिल्ली की रक्षा करने में सफल रहे। तो ये पहले इल्तुतमिश के गुलाम थे बलबन, और ये बाद में दिल्ली गद्दी पर बैठ जाते हैं। इन्होंने षड्यंत्र रचा और कैसे करके ये गद्दी पर बैठ गए और बलबन ग्यासुद्दीन बलबन के नाम से दिल्ली गद्दी पर शासन करने लगे। अब मंगोलों के आक्रमण से दिल्ली की रक्षा करने में सफल रहे। इनके समय में मंगोलों ने आक्रमण करा और उन्होंने दिल्ली को बचा लिया उससे, ठीक है। तो इन्होंने अपने जो इनके विद्रोही थे उनके खिलाफ काफी सख्त नीति अपनाई, जिसे कहा जाता है लोहे एवं रक्त की नीति, ठीक है। वो नीति इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लोहे एवं रक्त की नीति अपनाई, और ये काफी क्रूर टाइप के राजा कहे जाते हैं इतिहास में। तुर्कान चिहलगानी, जो कि चिहलगानी है ये, ठीक है ना, जो ऊपर लिखा था चिहलगानी। चिहलगानी किसने बनाया था संगठन? ये इल्तुतमिश ने बनवाया था, और इसे किसने खत्म कर दिया संगठन को? बलबन ने इस संगठन को खत्म कर दिया। बलबन के दरबार से जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है और आपको याद रखना है वो लास्ट वाला पॉइंट है। बलबन के दरबार में फारसी के प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो एवं अमीर हसन रहते थे, ठीक है। अमीर हसन का नाम भी याद रखना है, लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट नाम है अमीर खुसरो। तो अमीर खुसरो का नाम आप बिल्कुल ना भूले। ये किसके दरबार में रहा करते थे? बलबन के दरबार में रहा करते थे। ऐसे ही एक और कवि का नाम हमने पढ़ा था अभी क्लास में, क्या नाम था? अल बरूनी। तो अल बरूनी नाम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो अल बरूनी किसके दरबार में रहा करते थे?
महमूद गजनी के दरबार में, और उन्हीं के साथ वो भारत आए थे, ठीक है। और अमीर खुसरो बलबन के दरबार में रहा करते थे। अभी अमीर खुसरो के बारे में और पढ़ते हैं। अमीर खुसरो का मूल नाम क्या था? मोहम्मद हसन इनका मूल नाम था। मूल नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन इनके गुरु का नाम आपको याद होना चाहिए जिनसे इन्होंने शिक्षा ग्रहण करी थी। तो इनके गुरु का नाम क्या था? सूफी संत थे इनके गुरु निजामुद्दीन औलिया। तो सूफी संत शेख निजामुद्दीन औलिया अमीर खुसरो के गुरु थे, इनसे इन्होंने शिक्षा ग्रहण करी थी। तो नाम मत भूलिएगा इनके गुरु का, शेख निजामुद्दीन औलिया, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट बात अमीर खुसरो के बारे में आती है कि यह बलबन से लेकर मोहम्मद तुगलक तक दिल्ली सुल्तानों के दरबार में रहे। तो अमीर खुसरो बलबन के दरबार में रहना स्टार्ट करा उन्होंने, वहां से अपनी सेवाएं देनी स्टार्ट करी। और जैसे बलबन का शासनकाल गया, फिर Khilji vansh आया, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी, तुगलक वंश आया, ग्यासुद्दीन तुगलक, तो इन सभी राजवंश के राजाओं के दरबार में ये रहा करते थे। तो अमीर खुसरो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि बलबन से लेकर मोहम्मद तुगलक तक सभी सल्तनत कालों के राजाओं के दरबार में रहे। तो एग्जाम में जैसे क्वेश्चन आया था अगली पिछली बार कि अमीर खुसरो किसके दरबार में रहा करते थे, ठीक है, और ऑप्शन में बलबन था ही नहीं, ऑप्शन में अलाउद्दीन खिलजी दे रखा था, तो अलाउद्दीन खिलजी वहां पे करेक्ट आंसर था, ठीक है। ये दो राजाओं का नाम मत भूलिएगा, पहला बलबन और दूसरा अलाउद्दीन खिलजी। अगर बलबन ऑप्शन में तो बलबन को राइट करेंगे आप, अगर बलबन ऑप्शन में नहीं है और अलाउद्दीन खिलजी ऑप्शन में है तो अलाउद्दीन खिलजी की तरफ आप जाएंगे, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में अमीर खुसरो रहा करते थे। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट बात है इनके बारे में, सितार एवं तबले का आविष्कार। तो सितार एवं तबले के आविष्कार का श्रेय किसको जाता है? अमीर खुसरो को ही दिया जाता है। तो ये तीन चार पॉइंट अमीर खुसरो के बारे में इंपॉर्टेंट है, इन्हें याद रखिएगा। तो इसी के साथ जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे गुलाम वंश के वो सब हमने डिस्कस कर लिए हैं। अब हमारा नेक्स्ट वंश आता है सल्तनत काल में, वो आता है Khilji vansh. तो Khilji vansh की शुरुआत कैसे होती है उसे देखते हैं। तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी Khilji vansh की स्थापना करते हैं और यहीं से खिलजी vansh की शुरुआत होती है। तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी Khilji vansh के संस्थापक थे। तो सल्तनत काल में जितने वंश हैं उनके संस्थापक कौन है उन्हें बिल्कुल नहीं भूलना है, बिल्कुल अच्छे से याद कर लीजिए। तो गुलाम वंश के संस्थापक कौन थे? कुतुबुद्दीन ऐबक। अब खिलजी वंश के संस्थापक कौन है? जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, ठीक है। अब 1296 ईस्वी में अलाउद्दीन दिल्ली का सुल्तान बना। तो कब सुल्तान बना ये तारीख याद रखिए, आपको जरूरत नहीं है, बस किसका उत्तराधिकारी था वो पता होना चाहिए। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का उत्तराधिकारी था अलाउद्दीन, और इसे खिलजी वंश का प्रमुख राजा माना जाता है, सबसे ज्यादा प्रमुख राजा यही है खिलजी वंश का। अब देखिए दिल्ली के शासकों में अलाउद्दीन खिलजी के पास सबसे विशाल एवं स्थायी सेना थी। इससे पहले सेना कैसे होती थी? जिस टाइम युद्ध होता था उस टाइम सेना की भर्ती चालू, जो भी लोकल लोग हैं उन सबको उठा लिया कि चलो युद्ध लड़ने चल रहे हैं, ऐसे टाइप में, ठीक है, या फिर पैसे देके गुलाम खरीद लेगा जो कि तुम्हारे लिए युद्ध लड़ेंगे। लेकिन इसने एक स्थायी सेना डेली उन्हें मतलब इनकम, उनकी जो सैलरी थी वो डेली सैलरी बेसिस पे उन्होंने एक बड़ी स्थायी सेना की शुरुआत करी। किसने करी? अलाउद्दीन खिलजी ने करी। इसने अपने शासनकाल में मूल्य नियंत्रण प्रणाली को दृढ़ता से लागू किया। तो दो प्रणाली सल्तनत काल में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहली प्रणाली कौन थी? इक्ता प्रणाली, ठीक है। इक्ता प्रणाली टैक्स वसूलने के लिए थी, वो किसने स्टार्ट करी थी?
इल्तुतमिश ने। सेकंड प्रणाली जो इंपॉर्टेंट है वो हमारी मूल्य नियंत्रण प्रणाली। तो बाजार में जो मूल्य है उसे काबू में रखने के लिए कि ज़्यादा चीज़ें महंगी ना हो, तो मूल्य नियंत्रण प्रणाली चालू करी गई थी। किसके द्वारा? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए अलाई दरवाजा, आप इसे याद रख सकते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक से हमने कुतुब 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 मीनार याद रखा था, ऐसे ही अलाउद्दीन, तो अलाउ से अलाउ और अलाई याद रख सकते हैं। अलाई दरवाजा का निर्माण किसने कराया था? अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। इस दरवाजे को इस्लामी वास्तुकला का रतन कहा जाता है। मतलब इतनी खूबसूरती से दरवाजा बनाया गया है कि इस्लामी जो वास्तुकला है उसकी सबसे अनोखी जो चीज है वो इसे माना जाता है, इस्लामी वास्तुकला का रतन अलाई दरवाजे को माना जाता है। तो इसी के साथ साथ आप ये भी याद रखिएगा कि अलाई दरवाजा है कहाँ पर। तो अलाई दरवाजा मेहरौली दिल्ली में है। अब देखिए मेहरौली में आपका पड़ता है कुतुब मीनार। तो कुतुब मीनार परिसर के अंदर एक मस्जिद है, उसी मस्जिद के अंदर जो जाने का गेट है, जो दरवाजा है, वही आपका अलाई दरवाजा। तो अलाई दरवाजा कहाँ पर है? कुतुब मीनार परिसर मेहरौली दिल्ली में है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आपका, सिकंदर के सानी की उपाधि से स्वयं को अलाउद्दीन खिलजी ने विभूषित किया। तो अलाउद्दीन खिलजी ने एक उपाधि धारण करी थी जिसका नाम था सिकंदर सानी। तो ये उपाधि अभी तक किसी राजा ने ग्रहण नहीं करी थी, सिकंदर सानी। तो इस उपाधि का मतलब क्या है? तो सिकंदर के बराबर अलाउद्दीन खिलजी अपने आप को मानता था। अब सिकंदर कौन है? प्राचीन भारत में पढ़ा था Sikandar the great, Alexander the great, ठीक है, जिसने पूरी दुनिया विजय करने का अभियान छेड़ा था, ठीक है, और मेजोरिटी जो काफी सारे देशों में उसने कब्जा भी करा था, काफी प्रमुख राजा थे, काफी फेमस राजा हैं। तो उसी के बराबर उपाधि धारण किसने करी थी? अलाउद्दीन खिलजी ने। तो नेक्स्ट पॉइंट है आपका, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में मंगोलों के 6 आक्रमण हुए। तो हमने देखा कि मंगोलों का प्रथम आक्रमण कब होने वाला था? इल्तुतमिश के शासनकाल में। लेकिन क्या हुआ, जलालुद्दीन को उसने संरक्षण नहीं दिया, इसलिए चंगेज खान ने, मंगोल का जो शासक था, उसने उस पर आक्रमण नहीं किया, ठीक है। उसके बाद बलबन के शासनकाल में प्रथम बार आक्रमण होता है मंगोलों का, और बलबन क्या होता है, बचा लेता है अपने राज्य को, दिल्ली को अरब मंगोलों के आक्रमण से वो बचाकर ले जाता है। उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में मंगोलों का आक्रमण होता है, और उसके समय में देखिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये पूछा जाता है क्वेश्चन कि मंगोलों के 6 आक्रमण किसके शासनकाल में हुए? तो Khilji vansh के राजा अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में मंगोलों के 6 आक्रमण हुए थे, ठीक है। अब मंगोल लोग कौन थे? ये गोबी रेगिस्तान जो कि मंगोलिया में पड़ता है, वहां के एक प्रजाति है मंगोल, उनके प्रमुख शासक का नाम क्या था? चंगेज खान था। नेक्स्ट पॉइंट है कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी। अब देखिए अलाउद्दीन खिलजी के उत्तराधिकारी कौन होते हैं? कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, जो कभी कभी दरबार में स्त्रियों के वस्त्र पहनकर आ जाते थे। तो इनके जो काम थे थोड़े स्त्री नुमा थे, इनके जो व्यवहार था वो औरतों की तरह व्यवहार किया करते थे। ये कभी कभी नग्न होकर दरबार में आते थे, कभी स्त्रियों के वस्त्र पहनकर आते थे, ठीक है। इन्हें ये सब चीज़ें करना पसंद थी, लेकिन तब भी इंपॉर्टेंट इसलिए होते हैं क्योंकि ये एक राजा थे तो कुछ भी कर सकते हैं। तो इन्होंने काम चाहे जैसे भी हो, लेकिन उन्होंने उपाधि बड़ी तगड़ी धारण कर रखी थी, खलीफा की उपाधि, एक काफ़ी नामी उपाधि होती है खलीफा की उपाधि, तो इन्होंने वो धारण कर रखी थी। खलीफा की उपाधि किसने धारण करी थी? मुबारक खान ने करी थी, जो कि Khilji vansh के अंतिम शासक थे, ठीक है।
तो ये अंतिम शासक थे Khilji vansh के। Khilji vansh यहाँ से खत्म होता है। अब ये पॉइंट याद रखिएगा, बलबन एवं अलाउद्दीन के समय अमीर प्रभावहीन हो गए। तो आपने देखा था इल्तुतमिश ने अमीरों का दमन करा। अब जैसे अमीर लोग होते हैं किसी राज्य में तो वो क्या चाहते हैं कि हम ज़्यादा कर दे रहे हैं, हम पे ज़्यादा ताकत है, पैसा होता है तो लोगों को लगने लग जाते हैं हम पर, हमारे पास ज़्यादा ताकत है और जो राजा है वो हमारी बातें सुने और हमारे अकॉर्डिंग राज करे। तो इन जो शासक थे, ये जो शासक थे, इन्होंने उनकी बात बिल्कुल नहीं मानी और उनके ताकतों को छीन लिया और उनका दमन कर दिया, उनको नष्ट कर दिया। तो कौन कौन शासक थे? इल्तुतमिश, बलबन और अलाउद्दीन। इन तीन शासकों ने अमीरों का दमन करा और अमीर लोगों को प्रभावहीन बना दिया। उसमें से ये दो शासक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बलबन और अलाउद्दीन के समय अमीर प्रभावहीन हो गए। तो इसी के साथ हमने सल्तनत काल के गुलाम वंश और Khilji vansh के बारे में सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को पढ़ लिया है। अब आपको बस रिवाइज करना है इसे, और नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे आगे राजवंश जो हमारे तुगलक वंश, सैयद वंश, लोधी वंश, इन सब के बारे में। ठीक है, तो अगर क्लास पसंद है तो क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।